हाय गाइस, अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। आज मैं बनाऊंगी chicken handi. उसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो हैं तीन छोटे टमाटर जो कि हैं चॉप्ड, एक बड़ा प्याज लिया जो कि मैंने स्लाइस किया है, दो चम्मच, दो चा, दो खाने के चम्मच मैंने लिया अदरक लहसुन का पेस्ट, ज़ीरा लिया मैंने थ्री टीस्पून्स, कुछ भी लाल मिर्च लिया वन टीस्पून, धनिया पाउडर लिया मैंने वन टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर मैंने लिया है वन टीस्पून, कसूरी मेथी है टू टीस्पून्स, फ्रेश दही है जो कि मैंने लिया है थ्री टेबल स्पून्स, फ्रेश क्रीम मैंने लिया है फोर टेबल स्पून्स, नमक जो लिया है मैंने लिया है वन टीस्पून, वो भी मैंने रखा है हाफ फ्राइड चिकन के लिए। जो टर्मरिक पाउडर है जो किसको जिसको हम हल्दी पाउडर भी कहते हैं वो मैंने लिया वन बाय फोर टी स्पून। फिर से मैं नमक यूज़ करूँगी जो कि हाफ़ टी स्पून, और ये भी हाफ़ टी स्पून हम डालेंगे मसाले में। ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही मज़े की रेसिपी है ये। इसमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स जिस तरह मैंने बताया अगर वैसे ही यूज़ करेंगे उन्हीं मिकदार में यूज़ करेंगे तो आपकी ये chicken handi बहुत ही मज़े की बनेगी। और हाँ, कसूरी मेथी मैं उसके बारे में कहूँगी कि वो आपने ज़रूर यूज़ करनी है, क्योंकि ये जो कसूरी मेथी होती है अच्छा अच्छी खुशबू देगी आपके सालन को। तो आपने ये ज़रूर, ये स्टेप आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना, ये कंपलसरी स्टेप है जो आपने ज़रूर फॉलो करना है। और ये बहुत ही आसान सी रेसिपी आपने ज़रूर फॉलो करनी है। और जब आप पकाएँ तो प्लीज़ मुझे comments में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी। एक handi में मैं ऐड करूँगी ऑयल जो कि है टू टेबल स्पून्स। ऑयल को अच्छी तरह गर्म करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी चिकन जो कि है एक के जी। एक के जी चिकन के लिए वन टीस्पून सॉल्ट जो कि जिसको हम नमक भी कहते हैं वो काफ़ी है। अगर आप लोग जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप चिकन ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो फिर आप सॉल्ट की मिकदार बढ़ा दें, लेकिन यहाँ पे एक के जी तो उसके लिए वन टीस्पून इनफ है, इससे ज़्यादा नहीं डालना, वरना ये टेस्ट इसका थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा ख़राब सा आता है, ज़्यादा नमकीन आएगा। और इसको तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह आपने फ्राई करना है मीडियम हीट पे, हीट ज़्यादा नहीं करनी वरना ये जल जाएगा। और तब तक फ्राई करना है जब तक ये जो चिकन का जो रंग रेड होता है ये वाइट ना हो जाए। ये नहीं कि पूरा चिकन ही वाइट हो जाए, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा वाइट अगर होना स्टार्ट हो जाए फिर आप इसको एक डिश में निकाल लेंगे और इसको हम तब ऐड करेंगे जब हम इसका मसाला प्रिपेयर करेंगे। अब मैं एक और handi में ऐड करूँगी ऑयल जो कि है टू टेबल स्पून्स। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद मैं इसमें डालूँगी ज़ीरा जो कि है थ्री टीस्पून्स। ज़ीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने ज़ीरा ऐसे ही यूज़ किया है। और इसको अच्छे से आपने फ्राई करना है पूरे एक मिनट के लिए। और इस पूरे प्रोसेस में आपने हीट को कम रखना है। अब मैंने ऐड किया है एक बड़ा प्याज जो कि है स्लाइस्ड, और इसको अच्छे से मिक्स करना है या फिर आपके अंदर स्टिर करना है दो मिनट के लिए।
और इसका ज़्यादा रंग आपने मतलब ब्राउन नहीं करना, वरना ये जल जाएंगे। और मैंने फिर ऐड किया दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है। याद रखिए कि अगर ये सारे स्टेप आप लोग फॉलो करते रहेंगे तो ये बहुत अच्छा सालन बनेगा। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर स्टेप मतलब अगर हो जाए तो फिर ये इतना मज़े का नहीं बनेगा। मैंने अब छोटे टमाटर ऐड किए जो कि हैं तीन। अगर आप चाहें तो आप एक बड़ा टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने तीन छोटे यूज़ किए हैं। और याद रखिए इसको तब तक फ्राई करना है या फिर तब तक पकाना है जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। सॉफ्ट होने के बाद मैंने इसमें ऐड किया सॉल्ट जो कि हाफ़ टी स्पून, हल्दी powder one by four teaspoon. अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे मैंने सिर्फ सॉल्ट हाफ़ टी स्पून इसलिए ऐड किया है क्योंकि हमने हाफ़ फ्राइड चिकन में भी ऐड किया था वन टीस्पून, तो इसको बैलेंस रखने के लिए सिर्फ हाफ़ टी स्पून। अब मैंने इसमें ऐड किया हाफ़ फ्राइड चिकन और इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि वो चिकन अच्छे से मिक्स हो जाए टमाटर और ये जो हमने पेस्ट इसका बनाया है प्याज़ों का, प्याज का सॉरी, इसको अच्छे से मिक्स करते रहना है। और इस पूरे प्रोसेस में फ्लेम मीडियम होनी चाहिए वरना ये जल जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स करना है। फिर मैंने इसमें ऐड किया है कुटी हुई लाल मिर्च जो कि है वन टीस्पून। फिर मैं ऐड करूँगी धनिया पाउडर जो कि है वन टीस्पून। फिर मैं ऐड करूँगी काली मिर्च का पाउडर जो कि है वन टीस्पून। और इसको अच्छे से मिक्स करना ताकि जो मसाले हैं, जो हमने तीन मसाले डाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाएँ चिकन के साथ। और इसको आपने फ्राई आप कह सकते हैं स्टिर करना है एक मिनट के लिए। एक मिनट से ज़्यादा भी कर सकते हैं लेकिन एक मिनट काफ़ी है। फिर मैंने इसमें ऐड किया सिक्सटी एम एल वाटर और इसको अच्छे से मिक्स करना। और मैं अब इसको कवर और कुक करूँगी बीस मिनट के लिए, लेकिन बीस मिनटों के अंदर अंदर मैं इसको हर पाँच मिनट बाद स्टिर सॉरी स्टिर या फिर आप कह सकते हैं इसमें चम्मच ज़रूर हिलाऊंगी ताकि ये नीचे ना लगे। अब लो हीट पे कवर कुक करने के बाद देखते हैं और ये बहुत मज़े का लग रहा है। अब मैंने इसमें ऐड किया है दो हरी मिर्चें जो कि हैं चॉप्ड, ये बहुत अच्छा टेस्ट देंगे आपके ये जो करी को। और इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये जो मैंने वीडियो है ये मैंने फास्ट फॉरवर्ड में चलाई हुई है, इस वजह से आप लोग आप लोग को लग रहा होगा कि चम्मच मैं बहुत तेज़ी से हिला रही हूँ, लेकिन चम्मच मैंने बहुत धीरे से हिलाया था ताकि ये चिकन टूटे ना, क्योंकि अक्सर ये होता है कि लोग बहुत ज़ोर से चम्मच हिलाते हैं तो वो चिकन टूट जाता है। अब आपने इसमें ऐड करना है फ्रेश योगर्ट जो कि है थ्री टेबल स्पून्स, जिसको हम दही भी कहते हैं, ये फेंटा हुआ दही है। फेंटा हुआ दही से बहुत मतलब आसानी होती है आपको सालन में डालने में, क्योंकि अगर फेंटा हुआ नहीं होता तो आपको दिखेगा कि उसमें छोटे छोटे बॉल बन जाते हैं और वो फिर सालन में मिक्स करना काफ़ी मुश्किल होता है। सो इट्स बेटर कि आप इसको पहले फेंट लो। फिर मैंने इसमें ऐड किया कसूरी मेथी टू टीस्पून्स। मैं जब इंग्रेडिएंट्स बता रही थी तब भी मैंने कहा था स्टेप बिल्कुल भी मिस नहीं करना, ये ऑप्शनल नहीं है, ये कंपलसरी स्टेप है, इसको ज़रूर फॉलो करना है ताकि ये जो होता है ना ये खुशबू बड़ी अच्छी देता है कसूरी मेथी। ये आप मेरी बात लिख लें, ये बहुत अच्छा टेस्ट, टेस्ट से इसका कोई इतना ताल्लुक नहीं जितना इसका खुशबू से है। तो अगर कोई है जो कि चाहता है कि भाई इसका जो खाना है लोग बड़े अट्रैक्ट हों खुशबू से, तो भाई फिर आपने कसूरी मेथी ज़रूर डाली, वो भी मैंने डाली टू टीस्पून्स। फिर मैं ऐड करूँगी fresh cream four tablespoon. जो फ्रेश क्रीम है ये मैंने फेंट लिया था और ये ज़रूर ऐड करना, ये बहुत मज़े का टेस्ट देगा, ट्रस्ट मी, बहुत ज़्यादा मज़े का टेस्ट देगा। ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लगेगा, क्योंकि अक्सर लोगों को रेस्टोरेंट में खाने का बड़ा शौक़ होता है और अगर chicken handi इस तरह के अगर घर में तैयार हो जाए रेस्टोरेंट स्टाइल जैसी तो अलग ही बात है। और अगर ये अब रेडी हो चुकी है और अब मैं इसको सर्व करूँगी उसके साथ, रोगनी नान के साथ। ये हमारी तैयार हो गई है। मैंने इसको गार्निश किया है दो हरी मिर्चियों से। और गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर वीडियो ज़रूर मिले और कमेंट ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो के बारे में। शुक्रिया।